नमस्कार दोस्तों, रिटेलर का favourite stock Vodafone Idea share. तो दोस्तों इस स्टॉक के अंदर आप फ्रेश बाइंग करने की सोच रहे हो या फिर आप लोगों ने ऑलरेडी स्टॉक के अंदर बाइंग करके रखी है, तो दोस्तों आने वाले टाइम पर कहां पर स्टॉक के अंदर एग्जैक्टली BREAKOUT हो सकता है एंड कहां से स्टॉक में गिरावट आ सकती है, अभी करंट मार्केट सिचुएशन क्या चल रही है स्टॉक की, उस पर हम बात करेंगे। इस स्टॉक का कंप्लीट एनालिसिस करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि मैं जब भी नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ वो सबसे पहले आपको मिले। दोस्तों आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है, आप लोगों के लिए हमने फ्री स्टॉक मार्केट की क्लासेस स्टार्ट की है जिसको आप फ्री में ज्वाइन कर पाओगे, जहां पर आपको फ्यूचर एंड ऑप्शन ट्रेडिंग कैसे करना है, स्टॉक में कैसे ट्रेडिंग करना, वो सब कुछ आपको सीखने को मिलेगा। तो क्लासेस की ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमें व्हाट्सअप पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। WhatsApp Number इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको देखने को मिल जाएंगे। सो दोस्तों बिना समय व्यर्थ किए वीडियो की करते हैं हम शुरुआत। Vodafone Idea शेयर की बात की जाए तो बहुत सारे लोग मेरे ऐसे दोस्त होंगे जो कि हायर प्राइस के आसपास स्टॉक के अंदर फंस चुके होंगे, जिन्होंने पहले का कुछ सालों पहले इन्वेस्ट किया होगा और उसके बाद से स्टॉक डाउन ट्रेंड में था लंबे समय से और उसके बाद से स्टॉक में जो है फंसे हुए हैं, ठीक है। एंड बहुत सारे मेरे ऐसे दोस्त होंगे जिन्होंने नीचे की प्राइस पे खरीदना स्टार्ट किया होगा, लेकिन स्टॉक की बात की जाए तो स्टॉक में एग्जैक्टली BREAKOUT कहाँ पर होगा, बहुत सारी चीज़ें स्टॉक के अंदर चल रही है, तो हम चीज़ों पर बात करने वाले हैं। सबसे पहले हमें न्यूज़ की बात करूँ तो स्टॉक के अंदर एक चीज़ ध्यान रखो, बहुत सारी न्यूज़ स्टॉक के अंदर आती रहती है एंड सारी अपडेट आप यहाँ पर ले सकते हो, बट हर एक न्यूज़ को हम ट्रैक नहीं कर सकते हैं। बहुत सारी हियरिंग चल रही है एंड बहुत सारी चीज़ें स्टॉक में चल रही है, ठीक है। हम सबसे पहले इसके फंडामेंटल्स को समझ लेते हैं, क्योंकि ओवरऑल कंपनी में क्या हो रहा है, उसके डेटा में क्या है, उस पर हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं, फिर हम चार्ट के ऊपर समझेंगे कि एग्जैक्टली कहाँ पर क्या हो सकता है एंड कहाँ पर BREAKOUT एंड क्या टारगेट्स हम प्लान कर सकते हैं आने वाले टाइम पर, ठीक है। कंपनी की बात की जाए तो कोई खास इसके अच्छा फंडामेंटल्स नहीं दिख रहे हैं, कोई इसमें कोई आरओआई नहीं दिख रहा है, इसके आरओसी ही भी माइनस में दिख रहा है। एंड इसके अलावा कुछ और फंडामेंटल्स नीचे डिटेल में देखा जाए तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ इसके क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में, अगर हम बात की जाए कि रिसेंट के क्वार्टरली रिजल्ट इसके कैसे देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो क्वार्टरली रिजल्ट 2021 के बाद से अगर आप देखो तो कोई भी ग्रोथ नहीं देखने को मिल रही, ठीक है। इनके सेल्स में कोई भी ऐसी खास ग्रोथ नहीं देखने को मिल रही जिसकी वजह से स्टॉक की प्राइस जो है मूव करे, स्टॉक की प्राइस भागे। यानी कि कंपनी के अंदर जो कंपनी का जो माल बिक रहा है, जो रिचार्ज लोग करवा रहे हैं, तो नए कस्टमर जुड़ना इनके लिए मुश्किल हो पा रहा है और जो एग्जिस्टिंग कस्टमर है वो भी इनके पास टिकने के लिए बहुत मुश्किल से टिक रहे हैं, जिसकी वजह से क्या है इनके पास सेल्स ग्रोथ नहीं आ रही है और इसकी वजह से कंपनी की जो प्राइस है, जो इसके जो शेयर्स की प्राइस है वो कहीं ना कहीं फंसी हुई है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि कंपनी दो अगर कंपनी देखोगे तो लगातार हर क्वार्टर में लॉस ही बुक कर रही है, कंपनी प्रॉफिटेबल नहीं हो पा रही है। ये एक मेजर रीज़न है जिसकी वजह से ये कंपनी जो है, कंपनी का जो शेयर है वो कहीं ना कहीं भाग नहीं रहा है। और मैं बात करूँ डिटेल में तो अगर आप यहाँ पर देखोगे तो कंपनी में 2013 के बाद से ही अगर आप देखोगे तो सेल्स ग्रोथ में भी कोई खास इनकी तेज़ी नहीं हुई है, थोड़ी बहुत तेज़ी ज़रूर हुई है over the period of the time, but कोई भी खास इनका इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, अगर ईयर ऑन ईयर प्रॉफिट भी देखोगे तो लास्ट इनका प्रॉफिट ही 2016 में हुआ था, ठीक है। कंपनी प्रॉफिटेबल ही लास्ट 2016 के अंदर थी ऑन ईयर ईयर बेसिस। उसके बाद से ही कंपनी ने लॉसेस बुक करना स्टार्ट किया, तो वो लॉस ही हमेशा से बुक करती आई है, जिसकी वजह से कंपनी कंपनी का जो ट्रेंड है वो डाउन ट्रेंड में चल रहा है और स्टॉक कंप्लीट कंप्लीटली डाउन ट्रेंड में चल रहा है, ठीक है। अभी हम बात कर लेते हैं एक और इंपॉर्टेंट चीज़ के ऊपर, वो है शेयर होल्डिंग पैटर्न, कौन कितना यहाँ पर शेयर होल्ड करता है। अभी हम प्रमोटर की बात के प्रमोटर की बात करें तो अभी देख, देख सकते हो लास्ट दिसंबर 2022 का जो क्वार्टरली रिजल्ट था लगभग पिचहत्तर प्रतिशत के आसपास शेयर होल्डिंग शेयर होल्डिंग थी प्रमोटर्स के पास में, लेकिन वहां से उनकी शेयर होल्डिंग अभी कम हो चुकी है, मात्र thirty seven thirty seven point eighteen percent की ही शेयर होल्डिंग इनके पास प्रमोटर के बाद प्रमोटर्स के पास बची। उसके अलावा डी की बात की जाए, सॉरी एफ I S की बात की जाए तो चार परसेंट से इन्होंने जरूर थोड़ी बहुत अपनी पोजीशन यहाँ पर इंक्रीज करी है, वो भी रिसेंट के कुछ क्वार्टर्स के अंदर, ठीक है। लास्ट के दो क्वार्टर के अंदर ही इन्होंने कहीं ना कहीं अपनी पोजीशन बनाई है। तो एक पॉजिटिव साइन कंपनी के लिए, आपके स्टॉक के लिए ये नज़र जरूर आया कि एफ I S कहीं ना कहीं पोजीशन बना रहा है, ठीक है। इसके अलावा डी I S की बात की जाए तो इन्होंने भी कहीं ना कहीं पोजीशन थोड़ी सी इंक्रीज करी है as compare to previous quarterly result and कुछ करंट के दो क्वार्टर में देखोगे तो पिछले दो क्वार्टर में कुछ ना कुछ यहाँ पर हो रहा है, जिसकी वजह से प्राइस थोड़ा सा मोमेंटम भी देखने को मिला, वो अपन टेक्निकली भी देखेंगे, बट यहाँ पर भी डेटा में भी ये चीज़ हमको देखने को मिली। तो एक अच्छी चीज़ इस कंपनी में अभी तक क्या होती हुई नजर आई है, मैंने आपको ये बता दिया है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, पब्लिक के पास पहले यहाँ पर देखोगे तो 2021 के देखोगे तो 22% के आसपास का माल था, फिर धीरे धीरे कम हुआ एंड करंटली देखेंगे तो लगभग 20% के आसपास है। बीच में इनके पास भी कम था लेकिन इन्होंने भी बढ़ाया। ये कहाँ से बढ़ाए? क्योंकि यहाँ पर प्रमोटर्स ने अपनी पोजीशन खाली करी है, प्रमोटर्स ने अपना माल बेचा है, उसकी वजह से यहाँ पर देखोगे तो इन सब के पास कहीं ना कहीं वो माल खरीदने की अपॉर्चुनिटी आई है दूसरे शेयर होल्डर्स के पास में, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं टेक्निकली तौर पर स्टॉक में क्या चल रहा है। मेजर ट्रेंड की बात की जाए, स्टॉक के बड़े ट्रेंड की बात की जाए तो करंटली देखेंगे तो स्टॉक का मेजर ट्रेंड नेगेटिव ही चल रहा है, स्टॉक डाउन ट्रेंड में ही चल रहा है, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, यहाँ पर शॉर्ट टर्म ट्रेंड की बात की जाए 2020 के बाद की जाए, ठीक है, 2020 से पहले पहले स्टॉक कंप्लीटली डाउन ट्रेंड में आ गया था। 2020 के बाद देखोगे तो स्टॉक कहीं ना कहीं साइडवेज हो चुका है या फिर स्लो एंड स्टडी मूव कर रहा है। पैटर्न की बात की जाए थोड़ा बहुत पॉजिटिव पैटर्न बनता हुआ जरूर नजर आया है, एक चैनल के बीच में चल रहा है लेकिन वो चैनल थोड़ा सा अपसाइड मूव करता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। बहुत ज़्यादा मोमेंटम नहीं है, सिर्फ हल्का फुल्का अपसाइड मोमेंटम, हल्का फुल्का मूव होता हुआ नजर आया। अब इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, यहाँ पर पैटर्न क्या बन रहा है, ये पैटर्न की बात की जाए तो वो है चैनल डाउन ट्रेंड में चैनल बन रहा है, बट ओवरऑल एक चैनल के अंदर मार्केट घूम रहा है, जहां पर हायर प्राइस के आसपास जब भी प्राइस आती है वहां से गिरावट होती है और बॉटम पे जब भी आता है वहां से स्टॉक में तेजी देखने को मिलती है। ठीक है, करंट प्राइस की बात की जाए तो करंट प्राइस कहां पर चल रही है, रेजिस्टेंस के आसपास है या बॉटम के आसपास है, आप खुद देख के बता सकते हो कि अभी करंटली अगर मैं बात करूँ तो ये हाई लेवल के आसपास चल रही है, तो कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस एरिया को मार्केट ने हिट किया है और वहीं पर ट्रेड करिए। अगर ये गिरावट आती तो फिर से कहीं ना कहीं आपको ये स्टॉक आठ रुपये की प्राइस पर आता हुआ नजर आ सकता है। अगर गिरावट होगी तो आठ रुपये की प्राइस एक अच्छी लेवल रहने वाली, स्टॉक के लिए अच्छा लेवल रहने वाला है, जहां से मार्केट में फिर से बाउंस आता हुआ नजर आया। इंपॉर्टेंट चीज़ क्या, दो अच्छी चीज़ हुई है, एफ I Is ने अपना माल बढ़ाया और डी I ने अपना माल थोड़ा सा इंक्रीज किया लास्ट दो क्वार्टर में, जिसकी वजह से अगर आप स्टॉक में देखोगे तो यहाँ से कहीं ना कहीं स्टॉक में एक तेजी होती हुई नजर आई है और काफ़ी लंबे समय बाद स्टॉक ने एक हाई लेवल को क्रॉस किया था, लगभग साढ़े सोलह का ये लेवल था, उसको क्रॉस करके लगभग बीस के आसपास टच किया था। ठीक है, ये एक अच्छी चीज़ स्टॉक में होती हुई नजर आई है। अब मैं बात करूँ यहाँ पर छोटे टाइम फ्रेम पर कि करंट लेवल पर क्या कर सकते हैं, किस तरीके से स्टॉक की प्राइस चल रही है और किस तरीके से हमारी प्लानिंग होनी चाहिए, ठीक है, स्टॉक के अंदर। ठीक है, यहाँ पर मैं बात की जाए करंटली देखोगे तो स्टॉक हाई लेवल के आसपास, जो कि अभी हमने चैनल पे देखा बड़े टाइम फ्रेम पर रेजिस्टेंस से बीस बीस रुपए की प्राइस के आसपास का लेवल। ठीक है, तो करंटली इस लेवल को हिट करने के बाद स्टॉक जो है नीचे की तरफ आ रहा है। अगर ये स्टॉक फिर से नीचे की तरफ कंटिन्यू करता है तो यहाँ पर आपको स्टॉक के अंदर गिरावट होती हुई क्लियर कट हमको देखने को मिल सकती है। कहीं ना कहीं प्राइस यहाँ से कंटिन्यूसली अगर ये जिस तरीके का पैटर्न बनाया है और जिस तरीके से चैनल में बीच में चल रहा है तो इस तरीके से अगर गिरावट होती है तो ये नीचे की तरफ आएगा। हो सकता है स्पीड में आए, हो सकता है धीरे धीरे आए, लेकिन अगर नीचे आता है तो कहीं ना कहीं एट एट रुपीज़ की प्राइस बहुत ही अच्छी प्राइस रहने वाली है स्टॉक के लिए। अगर इस प्राइस पे मिलता है तो कहीं ना कहीं हम शॉर्ट टर्म में या फिर थोड़े थोड़े समय के लिए गेन के लिए हम यहाँ पर एक फ्रेश बाइंग कर सकते हैं या इस लेवल पर एवरेज कर सकते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, यहाँ पर दूसरा पैटर्न क्या देखने को मिल रहा है कि कंपनी ने कहीं ना कहीं देखोगे तो अभी क्योंकि शेयर होल्डिंग पैटर्न में भी हमको चेंजेस देखने को मिला है और पैटर्न की बात की जाए तो कहीं ना कहीं हेड एंड शोल्डर पैटर्न यहाँ पर बनता हुआ नजर आ रहा है। ठीक है, यहाँ पर inverted head and shoulder pattern दिख रहा है। तो अगर आने वाले टाइम पर ये बीस को फिर से क्रॉस करती है तुरंत ही, यानी कि ये जो गिरावट दिख रही है अगर यहाँ से बिना गिरावट आए प्राइस नीचे नहीं आनी चाहिए और यहीं से अगर रिवर्स करके ऊपर प्राइस जाती है और कहीं ना कहीं ये लेवल क्रॉस करती है तो स्टॉक का एक पॉजिटिव ट्रेंड स्टार्ट हो सकता है स्टॉक के अंदर। बस ये चीज़ है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि अगर हम स्टॉक के अंदर शॉर्ट टर्म में फ्रेश बाइंग के लिए प्लान कर रहे हैं तो कहाँ पर ब्रेकआउट शॉर्ट टर्म में ब्रेकआउट हो सकता है। तो ब्रेकआउट की बात की जाए तो कहीं ना कहीं ये लेवल हमको देखने को मिला लगभग सोलह पॉइंट सत्तर का लेवल, ठीक है, सोलह पॉइंट साठ या सत्तर का लेवल। इस लेवल के ऊपर अगर प्राइस निकलती है फिर से तो कहीं ना कहीं स्टॉक थोड़ा सा ऊपर की तरफ मूव कर सकता है। लेकिन अगेन मैंने आपको क्या बताया कि स्टॉक ने हाई लेवल टच किया तो वहां से अगर सेलिंग स्टार्ट हो रही है तो थोड़ा सा हमको ध्यान रखना होगा। फिलहाल मैं बात करूँ यहाँ पर तो सब इस लेवल के आसपास मार्केट कंसोलिडेट करा है। इस कंसोलिडेशन के बाद प्राइस कहाँ पर मूव करती है, अगर फिर से सोलह पॉइंट सत्तर के ऊपर निकलता है या सत्रह रुपीज़ की प्राइस के ऊपर अगर निकलता है तो हम इसमें शॉर्ट टर्म में बाय शॉर्ट टर्म में ट्रेड के लिए प्लान कर सकते हैं और स्टॉप लॉस यहीं के छोटा छोटा स्टॉप लॉस प्लान कर सकते हैं। अदरवाइज ये गिरावट हो रही है तो ये कंटिन्यू हो सकती है, ठीक है। अगर फिर से इस लेवल को क्रॉस करेगा तो बड़ी तेज़ी हमको बीस रुपये के ऊपर देखने को मिल सकती है, उससे पहले बड़ी तेज़ी नहीं देखने को मिलेगी स्टॉक के अंदर। इस चीज़ को हमको समझना होगा। I hope कि ये डिटेल एनालिसिस वीडियो आपको पसंद आया। वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि जब भी मैं इस तरीके का नेक्स्ट एनालिसिस वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आपको मिल पाए। एंड दोस्तों अगर आप स्टॉक मार्केट को सीखना चाहते हो, ट्रेडिंग को सीखना चाहते हो, इस तरीके का एनालिसिस आप सीखना चाहते हो, तो दोस्तों आप एफ एन ओ क्लास, हमारी जो लाइव क्लासेस हमने स्टार्ट की उसको ज्वाइन कर सकते हो। नंबर आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे और ये लास्ट वाला वीडियो आप कंप्लीट देख लीजिए, ठीक है दोस्तों। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर।